हाय दोस्तों, मैं हूं प्रसेनजीत और आप देख रहे हैं computorism. दोस्तों आज के इस वीडियो में हम लोग सीखेंगे किस तरह से custom data validation use करके रिस्ट्रिक्शन क्रिएट किया जाता है। साथ ही साथ ये भी देखेंगे किस तरह से स्पेशल कैरेक्टर के ऊपर भी रिस्ट्रिक्शन क्रिएट किया जाता है। तो वीडियो बहुत यूजफुल है, वीडियो के अंत तक जुड़े रहिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं और कुछ नया सीखते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले समझते हैं कि किस तरह से फॉर्मूलाज को यूज़ किया जाता है custom data validation में रिस्ट्रिक्शन क्रिएट करने के लिए। इससे आपका बेसिक जो है वो क्लियर हो जाएगा। बेसिक एक बार क्लियर हो गया तो आप किसी भी तरह का रिस्ट्रिक्शन क्रिएट कर सकते हैं। तो चलिए इस चीज़ को एग्जाम्पल के साथ समझते हैं। जैसे कि मान लीजिए is equal to is number bracket start, उसके बाद इस सेल को सिलेक्ट किया, ब्रैकेट क्लोज किया। तो जैसे कि हम लोग को पता है इस नंबर क्या करता है, एक सेल के अंदर जो डेटा है वो नंबर है कि नहीं आइडेंटिफाई करता है। अगर नंबर है तो रिजल्ट आएगा ट्रू, नहीं तो फॉल्स। एंटर दबाते हैं तो देखिए फिलहाल यहाँ पे फॉल्स दिखा रहा है रिजल्ट, क्योंकि ये सेल ब्लैंक है। अगर नंबर डाल देंगे तो देखिए यहाँ पे रिजल्ट हो जाएगा ट्रू, मतलब इस नंबर का रिजल्ट ट्रू फॉल्स में ही आता है। तो इस तरह का जो फॉर्मूला है जिसका रिजल्ट ट्रू फॉल्स में आता है वही custom data validation में यूज होता है रिस्ट्रिक्शन क्रिएट करने के लिए। लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि दूसरे फॉर्मूलाज यूज नहीं कर सकते हैं, बिल्कुल कर सकते हैं, लेकिन अलग तरीके से। किस तरह से देखिए, जैसे कि मान लीजिए is equal to len bracket start, उसके बाद इस सेल को सिलेक्ट करेंगे और ब्रैकेट क्लोज करेंगे। और जैसे कि हम लोग को पता है लेन फॉर्मूला क्या करता है, एक सेल के अंदर कितना कैरेक्टर है ये कैरेक्टर काउंट दिखाता है। तो एंटर दबाते हैं तो देखिए यहाँ पे फिलहाल रिजल्ट जीरो दिखा रहा है क्योंकि ये सेल ब्लैंक है। अगर यहाँ पे लिख देते हैं स्पाइडरमैन तो देखिए यहाँ पे कैरेक्टर काउंट दिखा रहा है नौ, मतलब इस सेल में नौ कैरेक्टर्स है। लेकिन दोस्तों इस तरह से हम लोग लेन फार्मूला अप्लाई नहीं कर सकते custom data validation में रिस्ट्रिक्शन क्रिएट करने के लिए, क्योंकि अभी तक इसका रिजल्ट ट्रू फॉल्स में नहीं आया। तो इसके लिए हम लोग क्या करेंगे, इसको कंपेयर करेंगे विथ our criteria, मतलब is equal to, अभी मान लीजिए हम लोग की क्राइटेरिया है छह, मतलब इस सेल में छह से ना तो ज्यादा ना तो कम कैरेक्टर होना चाहिए, तो हम लोग यहाँ पे is equal to डाल के छह डाल देंगे, ठीक है। तो देखिए अभी यहाँ पे लेन फार्मूला का रिजल्ट ट्रू फॉल्स में आ रहा है, हालांकि यहाँ पे छह से ज्यादा कैरेक्टर है इसीलिए यहाँ पे रिजल्ट आ रहा है फॉल्स। अगर स्पाइडरमैन से मैन को हटा दे तो देखिए रिजल्ट हो जाएगा ट्रू। तो इस तरह से हम लोग लेन फॉर्मूला को यूज कर सकते हैं रिस्ट्रिक्शन क्रिएट करने के लिए। तो अभी ये ट्रू फॉल्स किस तरह से काम कर रहा है, देखिए अगर फॉर्मूला का रिजल्ट ट्रू हुआ तो ही यहाँ पे डेटा अलाउ होगा, नहीं तो एरर अलर्ट दिखाएगा। तो दोस्तों चलिए अभी देखते हैं किस तरह से रिस्ट्रिक्शन क्रिएट किया जाता है। तो दोस्तों रिस्ट्रिक्शन क्रिएट करने के लिए सबसे पहले हम लोग यहाँ पे पूरा रेंज सिलेक्ट करेंगे, उसके बाद डेटा टैब में जाएंगे, data validation पे क्लिक करेंगे, अलाउ पे सिलेक्ट करेंगे कस्टम, और फॉर्मूला में हम लोग जो भी रिस्ट्रिक्शन क्रिएट करना चाहते हैं उस हिसाब से यहाँ पे फॉर्मूला डालेंगे। तो फिलहाल के लिए हम लोग चाहते हैं कि लेंथ के ऊपर रिस्ट्रिक्शन क्रिएट किया जाए कि छह से ज्यादा यहाँ पे कैरेक्टर ना डाला जाए एक सेल में। तो यहाँ पे हम लोग क्या करेंगे, is equal to len bracket start, range का जो भी फर्स्ट सेल होगा, यहाँ पे ए वन हमारा रेंज का फर्स्ट सेल है उसको सिलेक्ट करना है, ब्रैकेट क्लोज करेंगे, is equal to डाल के हम लोग छह डालेंगे और ओके कर देंगे। तो दोस्तों यहाँ पे देखिए रिस्ट्रिक्शन क्रिएट हो गया है। अभी मान लीजिए मैं यहाँ पे लिखता हूँ स्पाइडर मैन, ठीक है। तो देखिए यहाँ पे एरर अलर्ट दिखाएगा। अगर यहाँ पे हम लोग लिखते हैं स्पाइडर तो देखिए ये एक्सेप्ट हो जाएगा। कम कैरेक्टर वाला कोई भी वर्ड तो देखिए ये यहाँ पे नहीं लेगा। सेम नंबर के ऊपर भी अप्लाई होता है, अगर हम लोग फोर कैरेक्टर यहाँ पे लिखते हैं तो ये नहीं लेगा। तो दोस्तों नेक्स्ट रिस्ट्रिक्शन हम लोग क्रिएट करेंगे डुप्लीकेट वैल्यू के ऊपर। क्या हम लोग चाहते हैं कि इस रेंज में डुप्लीकेट वैल्यू ना हो, तो इसके लिए हम लोग पूरा रेंज सिलेक्ट कर लिए। उसके बाद डेटा टैब में जाएंगे, data validation पर क्लिक करेंगे, अलाउ पे सिलेक्ट करेंगे कस्टम, और फॉर्मूला में क्या डालेंगे, is equal to count if bracket start, पूरा रेंज सिलेक्ट करेंगे, यहाँ पे F4 दबा के इसको फिक्स करेंगे, कॉमा लगाएंगे, रेंज का जो भी फर्स्ट सेल है उसको सिलेक्ट करना है, ब्रैकेट क्लोज करेंगे, इक्वल टू डाल के हम लोग यहाँ पे क्या करेंगे, वन डालेंगे, क्योंकि इस रेंज में जो भी लिखा जाए उसका काउंट एक बार ही होना चाहिए, क्योंकि तभी जाके वो यूनिक होगा। अगर यहाँ पे काउंट दो हो गया तो मतलब वो डुप्लीकेट हो जाएगा, इसलिए हम लोग इक्वल टू डाल के वन डालेंगे, ओके कर देंगे। अभी देखिए यहाँ पे रिस्ट्रिक्शन क्रिएट हो गया। अगर यहाँ पे स्पाइडर लिखते हैं तो ये एक्सेप्ट हो जाएगा। अगर दोबारा यहाँ पे अगर हम लोग स्पाइडर लिखेंगे तो देखिए यहाँ पे ये एरर अलर्ट दिखाएगा। एक्स्ट्रा स्पेस के ऊपर भी हम लोग रिस्ट्रिक्शन क्रिएट कर सकते हैं। पूरा रेंज को फिर से हम लोग सिलेक्ट कर लेंगे, डेटा टैब में जाएंगे, data validation पे क्लिक करेंगे, अलाउ पे सिलेक्ट करेंगे कस्टम, फॉर्मूला में क्या डालेंगे, is equal to trim bracket start, उसके बाद रेंज का जो भी फर्स्ट सेल है उसको सिलेक्ट करना है, ब्रैकेट क्लोज करेंगे, is equal to डालेंगे और फिर से उसी सेल को सिलेक्ट करना है, ओके कर देंगे। अभी देखिए इस पूरे रेंज में रिस्ट्रिक्शन क्रिएट हो गया। अभी मान लीजिए मैं लिख देता हूँ यहाँ पे Spiderman with single space, spider और मैन के बीच एक ही स्पेस है तो ये एक्सेप्ट हो गया। अभी मान लीजिए मैं यहाँ पे लिखता हूँ स्पाइडर दो स्पेस उसके बाद मैन, तो देखिए यहाँ पे एरर अलर्ट दिखाएगा। यहाँ पे हम लोग रिस्ट्रिक्शन क्रिएट करेंगे टेक्स्ट के ऊपर, मतलब यहाँ पे जो भी डेटा डाला जाए वो नंबर ही होना चाहिए, टेक्स्ट नहीं। अगर टेक्स्ट होगा तो अलाउ नहीं होगा। इसके लिए सबसे पहले हम लोग रेंज सिलेक्ट करेंगे। तो दोस्तों ये रेंज हम लोग क्यों सिलेक्ट कर रहे हैं, ताकि data validation पे एक बार ही फॉर्मूला डालने पर हर सेल में ये सेम रिस्ट्रिक्शन क्रिएट हो जाए। इसके बाद डेटा टैब में जाएंगे, data validation पे क्लिक करेंगे, अलाउ पे सिलेक्ट करेंगे कस्टम, और फॉर्मूला में डालेंगे is equal to is number bracket start, उसके बाद रेंज का जो फर्स्ट सेल है इसको सिलेक्ट करना है, ब्रैकेट क्लोज करेंगे। इस नंबर डाल रहे हैं क्योंकि यहाँ पे डेटा जो हम लोग डाल रहे हैं वो नंबर है कि नहीं ये आइडेंटिफाई करना है। तो अगर नंबर होगा तो इस नंबर का रिजल्ट ट्रू आएगा, डेटा जो हम लोग डाल रहे हैं वो अलाउ होगा। इसके बाद ओके कर देंगे तो देखिए जैसे मैंने कहा एक साथ सारे सेल में ये रिस्ट्रिक्शन क्रिएट हो गया है। देखिए लास्ट सेल में मैं टेक्स्ट डाल रहा हूँ तो ये अलाउ नहीं होगा क्योंकि लास्ट सेल में भी ये रिस्ट्रिक्शन क्रिएट हो गया है। अगर नंबर डालेंगे तो देखिए ये अलाउ हो जाएगा। ठीक इसी तरह से हम लोग उल्टे तरीके से नंबर के ऊपर भी रिस्ट्रिक्शन क्रिएट कर सकते हैं। तो यहाँ पर भी सबसे पहले हम लोग रेंज सिलेक्ट कर लेंगे, उसके बाद डेटा टैब में जाएंगे, data validation पे क्लिक करेंगे, अलाउ पे सिलेक्ट करेंगे कस्टम, और फॉर्मूला में इस बार हम लोग डालेंगे is text is equal to is text bracket start range का जो फर्स्ट सेल है इसको सिलेक्ट करेंगे, क्योंकि इस बार हम लोगों को टेक्स्ट है कि नहीं ये आइडेंटिफाई करना है, ठीक है। इसके बाद ओके कर देंगे तो देखिए यहाँ पे अगर हम लोग नंबर डालेंगे तो एरर अलर्ट दिखाएगा और अगर टेक्स्ट डालेंगे तो ये अलाउ हो जाएगा, यानी कि एक्सेप्ट हो जाएगा। लेकिन दोस्तों इस टेक्स्ट के साथ एक दिक्कत है। क्या दिक्कत है? अगर हम लोग रिस्ट्रिक्शन क्रिएट किए हैं नंबर के ऊपर जहाँ पे सिर्फ टेक्स्ट अलाउ हो रहा है, तो यहाँ पे अगर हम लोग कोई स्पेशल कैरेक्टर डाले तो ये भी एक्सेप्ट हो जाता है, लेकिन इस नंबर के साथ ये नहीं होता है। देखिए मैं यहाँ पे अगर स्पेशल कैरेक्टर डालूंगा तो ये अलाउ नहीं होगा। तो क्यों नहीं हो रहा है? क्योंकि स्पेशल कैरेक्टर भी एज ए टेक्स्ट ट्रीट किया जाता है एक्सेल में। लेकिन स्पेशल कैरेक्टर के ऊपर रिस्ट्रिक्शन क्रिएट करने के लिए भी एक तोड़ है, एक फॉर्मूला है। तो ये जो फॉर्मूला है ये मैं सबसे पहले यहाँ पे लिखता हूँ, उसके बाद data validation पे हम लोग पेस्ट कर देंगे। तो थोड़ा ध्यान से देखिएगा क्योंकि ये थोड़ा बहुत ट्रिकी है। Is equal to is number bracket start, इसके बाद sum product bracket start, search bracket start, mid bracket start. Mid के टेक्स्ट में हम लोग रेंज का जो फर्स्ट सेल है इसको सिलेक्ट करेंगे, कॉमा लगाएंगे, रो ब्रैकेट स्टार्ट, इसके बाद इन डायरेक्ट ब्रैकेट स्टार्ट, यहाँ पे हम लोग डबल कोट के अंदर वन एंड कॉलन डालेंगे, इसके बाद एंड साइन लगाएंगे, len function bracket start. Len के टेक्स्ट में भी हम लोग मिड का जो टेक्स्ट सिलेक्ट किए थे वही सिलेक्ट करेंगे, यानी कि बी टू यानी कि फर्स्ट सेल। अभी यहाँ पे हम लोग ब्रैकेट क्लोज करेंगे लेन का, इसके बाद ब्रैकेट क्लोज करेंगे इनडायरेक्ट का, इसके बाद ब्रैकेट क्लोज करेंगे रो फंक्शन का, इसके बाद कॉमा लगाएंगे, यहाँ पे वन डालेंगे, यहाँ पे ब्रैकेट क्लोज हो गया मिड फंक्शन का, ठीक है। कॉमा लगा के डबल कोट के अंदर वही कैरेक्टर्स लिखेंगे जो हम लोगों को अलाउ करना है। तो मैं यहाँ पे सिर्फ टेक्स्ट अलाउ करूंगा, तो मैं ए से जेड तक जितना भी अल्फाबेट्स है वो सारे एक बार अपर केस में लिखूंगा, एक बार लोअर केस में लिखूंगा। तो दोस्तों यहाँ पे डबल कोट के अंदर मैंने लिख दिया एक बार अपर केस में, एक बार लोअर केस में। अगर आप चाहते हो नंबर अलाउ करना है आपको तो नंबर भी आप डाल सकते हो, डबल कोट के अंदर ही रखना है। इसके बाद ब्रैकेट क्लोज करेंगे, ये हो गया सर्च फंक्शन का ब्रैकेट क्लोज, ये हो गया सम प्रोडक्ट का ब्रैकेट क्लोज और ये हो गया इस नंबर का ब्रैकेट क्लोज। एंटर दबाते तो देखिए यहाँ पे रिजल्ट आ गया फॉल्स, क्योंकि इस सेल में कोई भी डेटा नहीं है। तो चलिए डेटा डालते हैं। यहाँ पे देखिए मैं डालता हूँ अमित, तो देखिए यहाँ पे रिजल्ट हो गया ट्रू, और अगर ट्रू हुआ तो मतलब रिस्ट्रिक्शन में ये अलाउ हो जाएगा। नंबर डालेंगे तो देखिए यहाँ पे फॉल्स हो जाएगा। अगर मैं यहाँ पे स्पेशल कैरेक्टर डालूंगा तो देखिए यहाँ पे फॉल्स आ रहा है। तो चलिए अभी रिस्ट्रिक्शन क्रिएट करते हैं, इस डेटा को डिलीट करते हैं। सबसे पहले हम लोग क्या करेंगे, इस फॉर्मूला को कॉपी करेंगे विथ इक्वल टू साइन, इसके बाद इस रेंज को सिलेक्ट करेंगे, डेटा टैब में जाएंगे, data validation पे क्लिक करेंगे, अलाउ पे कस्टम फॉर्मूला में आके ये फॉर्मूला हम लोग पेस्ट कर देंगे, ओके कर देंगे। तो अभी देखिए यहाँ पे रिस्ट्रिक्शन क्रिएट हो गया है। तो सबसे पहले मैं एक टेक्स्ट डालता हूँ, नॉर्मल टेक्स्ट, तो देखिए ये यहाँ पे एक्सेप्ट हो गया है। यहाँ पे अगर मैं नंबर डालूंगा तो ये यहाँ पे नहीं लेगा। अगर मैं यहाँ पे स्पेशल कैरेक्टर डालूंगा तो भी नहीं लेगा। कुछ इस तरह का स्पेशल कैरेक्टर हो जाए मतलब कि टेक्स्ट के बीच, तो भी ये नहीं लेगा। अभी देखिए एक चीज़ दिखाता हूँ आप लोगों को, अमित पाल, फिर भी ये नहीं ले रहा है। अभी यहाँ पे क्या दिक्कत है, यहाँ पे दोस्तों हम लोग स्पेस दे रहे हैं, लेकिन यहाँ पे हम लोग फॉर्मूला में जैसे मैंने कहा ये डबल कोट के अंदर जितना कैरेक्टर रहेगा बस उतना ही कैरेक्टर अलाउ होगा। तो यहाँ पे स्पेस हम लोग नहीं डाले थे, इसलिए यहाँ पे स्पेस अलाउ नहीं हो रहा है। तो यहाँ पे हम लोग एक स्पेस ऐड कर देंगे और फिर से इस फॉर्मूला को हम लोग कॉपी करेंगे, इस रेंज को सिलेक्ट करेंगे, डेटा टैब में जाएंगे, data validation पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे क्लियर ऑल कर देते हैं, अलाउ पे फिर से कस्टम सिलेक्ट करते हैं, फॉर्मूला पे ये फॉर्मूला पेस्ट कर देते हैं, इस बार विथ स्पेस ओके कर देते हैं। तो देखिए इस बार विथ स्पेस ये डेटा एक्सेप्ट हो जाएगा। तो देखिए अमित पाल यहाँ पे डेटा एक्सेप्ट हो गया है विथ स्पेस। बाकी सब कुछ सेम ही है, नंबर डालेंगे तो एरर अलर्ट दिखाएगा, अगर हम लोग कोई स्पेशल कैरेक्टर डाल रहे हैं तो ये यहाँ पे एरर अलर्ट ही दिखाएगा। तो दोस्तों इसीलिए ये फॉर्मूला इतना यूजफुल है। इस वीडियो को यहाँ पे पॉज कीजिए और प्रैक्टिस कीजिए, बहुत आसान है। दोस्तों सेल टू सेल भी रेस्ट्रिक्शन क्रिएट किया जा सकता है, मतलब हर सेल में रेस्ट्रिक्शन चेंज होता जाएगा क्राइटेरिया के अनुसार। किस तरह से, देखिए मान लीजिए यहाँ पे वैल्यू है 100 और इस सेल में वैल्यू या तो हो 100 या फिर उससे ज्यादा। इस तरह का जब हम लोग रिस्ट्रिक्शन क्रिएट करते हैं तो हम लोग पूरा रेंज सिलेक्ट नहीं करेंगे जैसे कि हम लोग पिछले एग्जाम्पल्स में कर रहे थे, बल्कि हम लोग सेकेंड सेल को सिलेक्ट करेंगे। अभी सेकेंड सेल हम लोग क्यों सिलेक्ट कर रहे हैं फर्स्ट सेल को छोड़ के, ये वीडियो के साथ साथ हम लोग समझ जाएंगे। तो देखिए सबसे पहले हम लोग सेकेंड सेल को सिलेक्ट करेंगे, उसके बाद डेटा टैब में जाएंगे, data validation पे क्लिक करेंगे, अलाउ पे सिलेक्ट करेंगे कस्टम। फॉर्मूला में हम लोग क्या डालेंगे, is equal to this cell should be greater than और less than, it depends on your criteria, और इक्वल टू फर्स्ट सेल। तो ओके कर देते हैं। अभी देखिए यहाँ पे हम लोग फर्स्ट सेल को सिलेक्ट क्यों नहीं किए, यहाँ पे वैल्यू कुछ भी हो सकता है, हो सकता है एक या फिर हो सकता है दस या फिर हो सकता है सौ। अगर हम लोग फर्स्ट सेल को सिलेक्ट कर लेते हैं तो यहाँ पे कोई भी वैल्यू आप नहीं डाल पाते, एरर अलर्ट ही दिखाएगा। आप जो भी डालेंगे तो एरर अलर्ट दिखाएगा। तो इसीलिए हम लोग सेकेंड सेल में ही रिस्ट्रिक्शन क्रिएट करेंगे। एंटर दबाते, यहाँ पे देखिए अगर 99 डालेंगे तो एरर अलर्ट दिखाएगा, अगर 100 डालेंगे तो डेटा एक्सेप्ट हो जाएगा, और यहाँ पे अगर 101 डालेंगे तो ये एक्सेप्ट हो जाएगा। अभी दोस्तों नीचे वाले सेल में तो रिस्ट्रिक्शन क्रिएट नहीं हुआ, तो क्या कर सकते हैं, कुछ भी नहीं दोस्तों, बस सेकेंड सेल को हम लोग कॉपी करके पेस्ट कर देंगे या फिर ड्रैग कर देंगे। जैसे कि हम लोगों को पता है अगर ड्रैग करते हैं और रेंज अगर फिक्स किया हुआ नहीं है तो एक्सेल में रेंज भी मूव होता जाता है। ठीक उसी तरह से यहाँ पर भी जो हम लोग data validation में सेल सिलेक्ट किए थे वो भी ड्रैग करते समय मूव होता गया है और ये नीचे तक पूरा रिस्ट्रिक्शन क्रिएट हो गया है। जैसे कि देखिए अगर मैं यहाँ पे डालता हूँ 100 तो उस हिसाब से यहाँ पे 99 नहीं लेना चाहिए, तो देखिए यहाँ पे नहीं लेगा क्योंकि इस सेल में भी ये रिस्ट्रिक्शन क्रिएट हो गया है। तो यहाँ पे अगर हम लोग डालते 100 तो देखिए ये ले लेगा। इस एग्जाम्पल में हम लोग देखेंगे टोटल अमाउंट के ऊपर रिस्ट्रिक्शन किस तरह से क्रिएट किया जाता है। मतलब मान लीजिए आपके पास पांच एम्प्लॉय है और इन पांच एम्प्लॉयज को आपको ईयरली बोनस देना है और पांचों का मिला के टोटल बोनस अमाउंट फोर थाउजेंड के ऊपर नहीं होना चाहिए, मतलब लेस देन और इक्वल टू फोर थाउजेंड होना चाहिए। तो इसके लिए हम लोग क्या करेंगे, पूरा रेंज सिलेक्ट करेंगे, डेटा टैब में जाके data validation पे क्लिक करेंगे, अलाउ पे सिलेक्ट करेंगे कस्टम, और फॉर्मूला में क्या डालेंगे, is equal to sum bracket start, इस रेंज को सिलेक्ट करेंगे और F4 दबा के इसको फिक्स कर देंगे, ब्रैकेट क्लोज करेंगे तो लेस देन इक्वल टू होना चाहिए, लेस देन इक्वल टू ये सेल सिलेक्ट कर सकते हैं या फिर यहाँ पे डायरेक्ट हम लोग 4000 लिख सकते हैं। ओके कर देते हैं। अभी देखिए यहाँ पे रिस्ट्रिक्शन क्रिएट हो गया। मान लीजिए ए को मैंने दे दिया डेढ़ हजार बोनस, बी को मैंने दे दिया पाँच सौ रुपये के बोनस, सी को पाँच सौ रुपये दे दिया, डी को भी पाँच सौ रुपये बोनस दे दिया, ठीक है। अभी ई के लिए हम लोगों के पास हज़ार रुपये बोनस बाकी है, तो यहाँ पे हम लोग इसको नौ सौ दे सकते हैं तो ये एक्सेप्ट हो जाएगा, हज़ार दे सकते हैं ये एक्सेप्ट हो जाएगा। लेकिन अगर मैं यहाँ पे इसको कर दिया हज़ार एक रुपया तो ये एक्सेप्ट नहीं होगा क्योंकि टोटल अमाउंट 4000 के ऊपर जा रहा है। तो दोस्तों इस तरह से टोटल अमाउंट के ऊपर भी रेस्ट्रिक्शन क्रिएट किया जा सकता है। तो आई होप दोस्तों कि आप लोगों को समझ में आया कि किस तरह से data validation के थ्रू रिस्ट्रिक्शन क्रिएट किया जाता है, किस तरह का फॉर्मूला या फिर किस तरह से फॉर्मूलाज को यहाँ पे अप्लाई किया जाता है। बहुत सिंपल तरीके से मैंने आप लोगों को समझाने की कोशिश की। अगर अच्छा लगा तो लाइक कीजिए, दोस्तों के साथ शेयर कीजिए और अगर आप इस चैनल पर नए हो तो जल्दी से जल्दी सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को दबाना मत भूलिएगा। आज के लिए इतना ही है, फिर मिलेंगे एक नया वीडियो के साथ नया फंक्शन के साथ। तब तक के लिए बाय बाय।